हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्क्वायर निकालने की ट्रिक सीखने वाले हैं। यानी कि कोई भी दो डिजिट नंबर है, अगर कोई दो डिजिट नंबर है उसका जो स्क्वायर है यानी कि वर्ग, उसको निकालने की ट्रिक आज हम सीखने वाले हैं। कोई भी दो डिजिट नंबर हो सकता है, उसका हम वर्ग निकालेंगे। तो चलिए इस ट्रिक को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कोई हम दो डिजिट नंबर ले लेते हैं। मान लेते हैं हमने एक नंबर लिया है 13 का आपको क्या निकालना है, स्क्वायर निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, 13 के 3 खंड करने हैं। सबसे पहले 1 2 3, ठीक है। लास्ट वाले नंबर का स्क्वायर कर देना है। तो लास्ट में क्या है, 3 है, तो 3 तरह की 9, 9 में कोई हासिल नहीं है, 9 लिख दिया। उसके बाद 1 3 2, ये जो नंबर दिए इन सबको आपस में मल्टीप्लाई कर देना है। तो 1 3 3, 3 दूनी 6, 6 में भी कोई हासिल नहीं है। उसके बाद जो सबसे लेफ्ट में नंबर है, यहाँ पर क्या है, 1 है, तो इस नंबर का स्क्वायर कर देना है। तो 1 का स्क्वायर क्या होता है, 1, तो 13 का स्क्वायर क्या आएगा, 169, यानी कि 169। तो चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। ये हम चलो लंबा क्वेश्चन ले लेते हैं 92। अब 92 का स्क्वायर निकालना है, तो मैंने क्या बताया है, सबसे पहले 3 खंड करने हैं। तो लास्ट वाले नंबर का स्क्वायर निकालना है, तो लास्ट में क्या है, 2 है, तो 2 के स्क्वायर क्या होता है, 4 होता है। उसके बाद इन सब का मल्टीप्लाई, 9 दूनी 18, 18 दूना 36। अब यहाँ पर ध्यान देना है, 36 के 6 हासिल 3, कैरी 3 गया। उसके बाद लेफ्ट वाले नंबर का स्क्वायर निकालना है, तो 9 है, 9 का स्क्वायर 9 9 81, 81 और 3 आपका कितना हो जाएगा, 81 और 3 आपका हो जाएगा 84, कितना हो जाएगा 84। तो 92 का स्क्वायर कितना आएगा, 84 64, क्या आएगा, 84 64। तो यहाँ पर हमने कुछ और एग्जाम्पल लिए हैं, तो इनको हम बहुत तेजी से करना सिखाते हैं। सबसे पहले क्या करना है, लास्ट वाले नंबर का स्क्वायर 2 दूनी 4, उसके बाद इन दोनों को सबका मल्टीप्लाई, 5 दूनी 10, 10 दूनी 20, 20 का 0 हासिल लगा 2। उसके बाद इस नंबर का स्क्वायर 50 25, 25 2 कितना हो जाएगा आपका 27, यानी कि 52 के स्क्वायर हो जाएगा 2704। ठीक। तो ये दो क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए हैं, इनको आपको सॉल्व करना है और कमेंट बॉक्स में इनका आंसर कमेंट करना है। तो इस क्लास में हमने स्क्वायर निकालने की ट्रिक सीखा है जो दो डिजिट नंबर पर अप्लाई होती है। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट ट्रिक पढ़ने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.